तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। KRBL लिमिटेड हमारे पास में है। कंपनी से जो परिचित हैं वो अच्छा है, परिचित हैं, जो परिचित नहीं है उनको मैं बता देता हूँ। राइस मेकिंग कंपनी है, यानी कि जो चावल बनाने वाली कंपनियाँ होती हैं, चावल को बेचने वाली, बनाने वाली, उस तरह की ये कंपनी है। और इस कंपनी में आज के दिन जो है बारह परसेंट की शानदार तेज़ी देखने को मिली है। तीन सौ पिचासी रुपये का क्लोजिंग प्राइस है, इकतालीस रुपये की तेज़ी हमें इस चावल के स्टॉक में देखने को मिली है। इसके अलावा जो दूसरा एक स्टॉक है, आपने कंपनी का नाम सुना भी होगा, दावत राइस करके जो आता है, ठीक है, एल टी फ़ूड लिमिटेड कंपनी का नाम है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो इस शेयर के अंदर भी हमें आठ परसेंट की शानदार तेज़ी जो है देखने को आज के दिन मिली है। एक सौ छः रुपये का करंट प्राइस है, सात रुपये पचानवे पैसे की तेज़ी हमें देखने को मिली है। इसके अलावा कोहिनूर फूड लिमिटेड का नाम भी आपने सुना होगा, कंपनी के चावल काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं। इस शेयर में भी जो है लगभग पाँच परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिली है। तीस रुपये अस्सी पैसे का जो है करंट प्राइस हमें देखने को मिलता है। कैंडलस्टिक पैटर्न में शेयर की बात करें तो जुलाई 2022 से चार्ट अवेलेबल है और यहाँ पे देखें तो पॉजिटिव ब्रेकआउट हमें जो है शेयर देता हुआ आज के दिन देखने को मिल रहा है। कहने का मतलब ये था जो गिरावट चल रही थी, जो मंदी का समय इसमें चल रहा था, कहीं ना कहीं उसको तोड़ते हुए नज़र आ रहा है। और चावल के स्टॉक सारे भागे हैं, उसके पीछे क्या कुछ वजह रही है? बिल्कुल, जब कुछ शेयर मार्केट में कुछ भी होता है, कोई शेयर गिरता है, कोई शेयर भागता है, तो उसके पीछे एक रीज़न होता है। तो इन सब जो ये चावल के स्टॉक हैं, इनके भागने के पीछे भी एक रीज़न है, उसको भी जो है हम डिस्कस करेंगे। तो KRBL के शेयर की बात करें, जैसा मैंने बताया तीन सौ चौरासी रुपये नब्बे पैसे का प्राइस है और ब्रेकआउट यहाँ पे जो है इस शेयर ने दे दिया है। चाहे तो शॉर्ट टर्म के लिए कंपनी में जा सकते हैं, शेयर को बाई कर सकते हैं। टारगेट की बात करें तो ये जो हाई है यहाँ का टारगेट आपका लेके आप शॉर्ट टर्म के लिए इसमें बाइंग कर सकते हैं। चाहे तो ये जो इस कैंडल का लो है उसको सपोर्ट मान के भी आप जो है बाई इसमें कर सकते हैं। इसके आगे एल टी फूड यानी कि दावत का जो शेयर है वो भी आज के दिन हमें पॉजिटिव ब्रेकआउट देता हुआ देखने को मिला है, क्योंकि इसमें भी शानदार तेज़ी हमें देखने को मिली है। आप चाहे तो इस शेयर के साथ भी शॉर्ट टर्म के लिए जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि जो न्यूज़ मैं बताऊंगा इस वीडियो के एंड में वो काफ़ी ज़्यादा अहम हो जाती है। ऐसे में जो ये चावल के स्टॉक हैं ये काफ़ी ज़्यादा आपको मतलब आगे इन फ्यूचर भागते हुए हमें देखने को मिल सकते हैं। तो इस स्टॉक में भी आप सेम जो है यहाँ इस लेवल का आप जो है स्टॉप लॉस लगा के इस शेयर में भी आप चाहे तो जा सकते हैं। टारगेट आप यहाँ का या यहाँ का टारगेट आप रख सकते हैं, 120 130 का टारगेट लेके आप जो है इसमें बाई कर सकते हैं। अब ये जो शेयर है कोहिनूर फूड लिमिटेड का, इसमें आप ना जाएं तो ज़्यादा बेटर है। क्यों? क्योंकि शेयर जो है काफ़ी ज़्यादा अपने ऊपर के हाई से गिर चुका है और कंटिन्यूसली गिरावट यानी कि कुछ भी मोमेंटम शेयर में देखने को नहीं मिल रहा है। थोड़ा सा मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिला था, वापस से जो है कंटिन्यूसली इसमें गिरावट हमें देखने को मिली है। तो इन्वेस्टर हैं जो होल्ड करके रखे हुए हैं तो होल्ड कर सकते हैं अपने रिस्क पे। हालाँकि मैं कहूँगा कि इस कंपनी से निकल के जो है किसी दूसरी कंपनी में शिफ्ट कर सकते हैं। स्टार्टिंग में जो है हमें इसमें जो है अपर सर्किट अपर सर्किट पे अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिले थे और बाद में जो है लोअर सर्किट भी इसमें हमें लगते हुए देखने को मिले थे। कुल मिला के कहानी ये है कि एक सौ चालीस रुपये का हाई लगाने के बाद तीस रुपये के प्राइस पे, यानी कि जो पेनी स्टॉक टाइप के होते हैं, उस तरह से जो है शेयर अभी के समय में ट्रेड करता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। तो इस कंपनी को बाई करने का सजेशन मैं नहीं दूँगा, हालाँकि जो शेयर होल्डर हैं चाहे तो कंटिन्यू कर सकते हैं। अब वो क्या न्यूज़ है जिसकी वजह से ये सारे ही चावल के स्टॉक भागते हुए नजर आए हैं। Rice stock on the boil after forecast of biggest shortfall in yield in two decades. कहने का मतलब ये है, सही से मैं समझा देता हूँ इजी लैंग्वेज में। यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं कि दो दशकों में जो चावल का जो वो होती है, यानी कि जो स्टॉक है, उसमें जो है कमी हमें देखने को, सबसे बड़ी कमी जो है हमें दो दशकों की सबसे ज़्यादा देखने को मिल सकती है 2023 में। आगे लिखते हैं, इन 2022 यानी कि 2022 India exported a record breaking 22.26 million ton of rice reflecting an annual growth rate of 3.5 percent. कहने का मतलब ये है कि कि 2022 में बाईस दशमलव छब्बीस मिलियन टन का जो हमने जो निर्यात गेहूं का किया था और उसमें जो है 3.5 परसेंट की ग्रोथ हमें जो है देखने को मिली थी। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो सिचुएशन हुई है, हमें पता है कि हम इंडिया में जो है चावल की जो उत्पादन क्षमता है काफ़ी ज़्यादा है। चावल, गेहूं, गन्ना काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हमारे देश में पैदा होता है। ऐसे में जो एक्सपोर्ट है, यानी कि हमें पता है कि पिछले साल भी हमारा जो एक्सपोर्ट 3.5 परसेंट की ग्रोथ के साथ बढ़ा है और हमने जो है बाईस दशमलव छब्बीस मिलियन टन का राइस जो है एक्सपोर्ट किया है। तो यहाँ पे क्या है, share of rice production company notched strong gain on April 19 following a report by research agency Fitch Solution. यानी कि एक ये एजेंसी है, इन्होंने यहाँ पे अपना जो है एक रिपोर्ट, एक रिसर्च पब्लिश की है। ये कह रहे हैं कि global market for commodity will log its biggest shortfall in two decades in this year. कहने का मतलब ये है, ये कह रहे हैं कि ग्लोबल मार्केट में दो दशकों की सबसे ज़्यादा कमी जो है चावल की जो है हमें देखने को मिल सकती है। तो ऐसे में क्या है, जो चावल यानी कि जो राइस मेकिंग कंपनीज़ हैं, और जाहिर सी बात है उनका जो है स्टॉक भागने की पूरी पूरी संभावना रहेगी अगर ऐसी सिचुएशन पैदा होती है। खासकर इंडिया को जो है इससे कोई नुकसान तो नहीं होने वाला है, हालाँकि बेनिफिट इस चीज़ से जो है इंडिया को हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि जब जो है डिमांड ज़्यादा होगी, प्रोडक्शन कम होगा, यानी कि कमी होगी, तो जो राइस के प्राइसेस हैं वो बढ़ेंगे। ऐसे में क्या है कि जो स्टॉक हैं, जो कंपनियां हैं, जो राइस मेकिंग कंपनीज़ हैं, उनके जो है मार्जिन्स बढ़ेंगे और वहाँ पे जो है वो स्टॉक हमें गेन करते हुए, स्विंग करते हुए देखने को मिल सकते हैं।
Rice production has fallen has been falling across global due to rising temperature and supply disruption in uh, the last few years because of Russia Ukraine war and COVID pandemic, while sanction on Moscow just made matter worse. Worse. Rice prices shot up sharply as a consequence uh, of this and according to the recent Fitch Solution Country Risk and Industry Research Report, rice prices are likely to remain not around the present high till 2024। तो कहने का मतलब ये है कि रसिया यूक्रेन वार की वजह से जो सप्लाई है वो कहीं ना कहीं बाधित हुई है। उसके अलावा कोविड पेंडेमिक का भी प्रभाव रहा है। साथ ही मॉस्को का मतलब ये है रसिया पे जो सैंक्शन लगाए गए हैं, चाहे वो गैस को लेके हों, पेट्रोल को लेके हों, या जो भी और जो कमोडिटी मार्केट में जो भी, चाहे वो चावल हो, गेहूँ हो या कोई भी चीज़ हो, उसको लेके जो सैंक्शन लगाए गए हैं उसने जो है जो स्थिति है उसको ख़राब कर दिया है। ऐसे में जो है चावल के जो दाम हैं वो बढ़ना लाजमी है और चावल के जो शेयर हैं उनका भी बढ़ना लाजमी है। तो दोस्तों ये वो रिपोर्ट है जो कि पब्लिश की गई है और कहीं ना कहीं जो है, क्योंकि हमें पता है टेम्परेचर बढ़ रहा है और ऐसे में क्या है जो धान की फसल है, जो लोग जानकार होंगे उनको पता होगा, जो लोग जानकार नहीं है उनको मैं बता देता हूँ कि टेम्परेचर जब बढ़ता है तो वो किसी भी फसल के, गेहूँ की फसल के लिए भी टेम्परेचर का बढ़ना अच्छा नहीं होता है और धान की फसल के लिए भी जो है टेम्परेचर का बढ़ना अच्छा नहीं होता है। धान की फसल उस तरह की होती है जिसको कि बरसात के मौसम में बोया जाता है और बारिश की उसको काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता होती है। और हमें पता है टेम्परेचर बढ़ने से जो है बारिश जो है यानी कि बरसात के मौसम में बारिश की जो है काफ़ी ज़्यादा कमी हमें जो है देखने को मिल रही है पिछले दो तीन सालों में। तो ऐसे में क्या है जो चावल का प्रोडक्शन है वो इंडिया में भी जो है कहीं ना कहीं जो है उसमें दिक्कतों का सामना करना पड़ा है और बाकी जो कंट्रीज़ हैं वो तो ऑलरेडी जो है दिक्कतों का सामना कर रही हैं। तो ऐसे में क्या है, ऐसे में कहीं ना कहीं जो है थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है जो है चावल के दाम बढ़ते हैं तो। हालांकि जो स्टॉक हैं चावल के वो हमें गेन करते हुए भागते हुए नज़र आ सकते हैं।